नमस्कार दोस्तों मैं आपका भाई मायंग शर्मा दोस्तों एक नोटिफिकेशन आ रही है UP पुलिस सब इस्पेक्टर की तरफ से जो बेकेंसी निकली होई है उत्तर प्रदेश पुलिस रिकूरूट्मेंट और प्रोमोशन बोर्ड UP PRPV are invited to online application form for the recruitment post of SI SI के लिए यहाँ vacancy निकली है तो बात कर लेते हैं important dates के बारे में important dates क्या है 16 2021 को यह vacancy निकली है और last date इसके form फिल करने की है 157 2021 अगर हम बात कर लेते हैं application fees की तो application fees general and obviously के लिए 400 रुपे है और SC और ST के लिए भी 400 रुपे है all category female के लिए भी 400 रुपे fees है और fees जो है वो net banking के थुरू आप कटवा सकते हैं उसके बाद में बात कर लेते हैं age limit की तो age limit क्या है minimum 21 साल है और maximum 28 साल इसकी age है और election sense की बात कर लेते हैं तो आप सरकारे result.com पे जाके मैं description पे डाल दूँगा बहाँ पे आप सारी information rules regulation पढ़ सकते हैं अब बात कर लेते हैं टोटल बेकेंसी की तो टोटल बेकेंसी जो है 1329 बेकेंसी है बात कर लेते हैं post 22 बेकेंसी की और eligibility criteria SI के लिए कितनी बेकेंसी है? 327 बेकेंसी है जिसके लिए bachelor degree होनी चाहिए any stream recognized university typing speed मांगी है इसमें typing मांगी है इन्होंने हिंदी की typing मांगी है 25 word per minute और English की मांगी है 35 word per minute stenographer हिंदी के लिए 80 word per minute और O level exam पास दोना चाहिए ASI killer के लिए 664 बेकेंसी है उसके लिए भी आपको bachelor degree किसी भी stream से होनी चाहिए इसमें भी हिंदी की typing मांगी है 25 BPM और English की मांगी है 35 BPM और O level diploma पास दोना चाहिए के बाद में ASI account के लिए बेकेंसी है 358 बेकेंसी है bachelor degree in commerce बी को मांगा है इन्होंने और हिंदी की typing 15 BPM और O level exam पास दोना चाहिए ние 2.22 बेकेंसी डिटेल हम देख लेते है S I के लिए जो है जन्राल के लिए 136 हैd ABC के लिए 135 है उसके बाद में ASI की بात कर लेते हैं तो जन्राल के लिए 145 है और RX सके लिए 75 है उसके बाद में how to fill is सरकारीरिजल.com पे आप जाकर यह form फिल कर सकते हैं मैं description में link डाल दूँगा उसके बाद में अगर आपको और कोई query या आपको और कोई information चाहिए तो आप comment box comment कर सकते हैं इस तब तक के लिए मिलते हैं अपनी next video में